बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद Asif हूँ और हाज़िर खिदमत हूँ एक नई वीडियो के साथ। अज़ीज़ तुलबा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर सिक्स चौदह सौ उनतीस code चौवन सौ पाँच code chapter number six का एक ऐसा क्वेश्चन जो कि इम्पोर्टेंट है और जस्ट हमने यहाँ पे इसका determinant फाइंड आउट करना है और determinant लेने लेने के तरीके से हम यहाँ से कोई भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। मसलन यहाँ पे लैम्डा दिया हुआ है तो इस क्वेश्चन में हम लैम्डा फाइंड आउट करेंगे करेंगे कैसे? Determinant के ज़रिए। तो एक बात याद रखनी है, determinant हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स का लिया जाता है। किसका? स्क्वायर मैट्रिक्स का। तो यहाँ पे थ्री बाई थ्री मतलब तीन रोज़ हैं और तीन ही कॉलम हैं। रोज़ और कॉलम्स की तादाद अगर इक्वल है तो उसको हम कहते हैं स्क्वायर मैट्रिक्स। तो यहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसका हम determinant लेंगे और determinant के मेथड से ही हम इसके लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। याद रखना है, जब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो जब आप determinant ले लेंगे उस उसके बाद आपने determinant को इक्वल टू ज़ीरो लेना होता है। ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि determinant को आपने इक्वल के इक्वल टू ज़ीरो लेना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपने ऐसे ही करना है, ये कंडीशन गिवन होती है, ठीक है, equal to zero condition given होती है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने ऐसे ही करना है। क्वेश्चन को आगे सॉल्व करने से पहले अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि तमाम तरह आने वाले क्वेश्चंस, ठीक है, हर तरह का गेस पेपर वो आप लोगों को आ, सबसे पहले मिल सके। तो देखिए ए इक्वल टू, अगर हमने इसका determinant लेना है तो determinant की अलामत लगाएंगे। यहाँ पे भी हम determinant की अलामत लगाएंगे four lambda and six seven three and six two three and one. तो यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले हमने ये पहला नंबर लेना है। जब आप पहला नंबर ये फोर लेंगे, वो फोर हम यहाँ पे लिख लेंगे। उसके बाद आपने determinant की अलामत दोबारा फिर लगानी है, ठीक है। देखिएगा वो कैसे करना है। आपने करना यह है कि ये जो फोर है ना, ये फर्स्ट रो में है, फर्स्ट कॉलम में है, इनको छोड़ देना है। जब आप इनको छोड़ेंगे तो ये रह जाएगा थ्री सिक्स थ्री वन, वो यहाँ पे आपने लिख लेना है थ्री सिक्स थ्री वन, ठीक है। उसके बाद ये लैम्डा, जब आप लैम्डा लिखेंगे ना उससे पहले आपने माइनस लगानी है। अब ये माइनस कहाँ से आई है, अक्सर स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। तो देखिएगा ये किस रो में है, फर्स्ट रो में है और सेकंड कॉलम में है। यहाँ पे फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है।
फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है, इन दोनों को ऐड करें क्या बनता है, थ्री बनता है ना। तो जब ये ऑड नंबर हो, क्या हो, odd number, first row second column, ये इन दोनों को ऐड करें, दो और एक तीन, तीन एक ऑड नंबर बन रहा है। तो जब ये ऑड नंबर बनेगा तो यहाँ पे आपने माइनस लगानी है, ठीक है। जस्ट मैं इतना आप लोगों को समझा दूंगा, बाकी आगे दूसरी बात डिटेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। तो लैम्डा से पहले आपने यहाँ पे माइनस लगानी है, क्लियर है। यहाँ पे माइनस क्यों नहीं आई, क्योंकि ये फर्स्ट रो में है, फर्स्ट कॉलम में है, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, एक और एक दो, तो वो दो एक इवन नंबर है। तो मैंने क्या बोला था, अगर ऑड नंबर आ जाए तो यहाँ पे माइनस लगानी है, अगर इवन नंबर आ जाए तो फिर आपने प्लस लगानी है। दैट्स क्लियर। चलें ले जी, माइनस भी लगा दी, लैम्डा भी लिख लिया। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आपने ये लैम्डा फर्स्ट रो में है, सेकंड कॉलम में है, इसको आपने छोड़ देना, बाकी क्या रह गया सेवन सिक्स टू वन, ठीक है, क्लियर है ना, सेवन सिक्स टू वन वो यहाँ पे आपने लिख लेना है, सेवन सिक्स टू वन। उसके बाद फिर प्लस ये वाला नंबर लिखेंगे सिक्स। यहाँ पे प्लस मैंने क्यों लगाया, क्योंकि ये कहाँ पे है, फर्स्ट रो में है और कॉलम कौन सा है, थर्ड कॉलम है। ये फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, तीन और एक चार, चार एक इवन नंबर है, तो इवन नंबर होने की वजह से हम यहाँ पे प्लस लगाएंगे, ठीक है। चलें जी, अब उसके बाद ये सिक्स नंबर है ना, ये कहाँ पे है, ये तीसरी रो में है, सॉरी फर्स्ट रो में है, थर्ड कॉलम में है, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, बाकी क्या रह गया सेवन थ्री टू थ्री, वो यहाँ पे लिख लेंगे सेवन थ्री टू थ्री। लें जी, हमारा मुश्किल काम जो ना वो हो गया। यहाँ पे फोर, उसके बाद तीन को एक से ज़रब करेंगे, तीन एक तीन, उसके बाद माइनस लगानी है। जब जब भी आप determinant लेंगे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद माइनस लगाएंगे, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, छः ज़रब तीन अठारह, उसके बाद ये माइनस और ये लैम्डा, लैम्डा लिखने के बाद आपने फिर ऐसे करना है, सात एक सात, पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस लगाएंगे, छः ज़रब दो बारह, उसके बाद ये प्लस सिक्स, सात ज़रब तीन इक्कीस, माइनस तीन ज़रब दो छः। अब अठारह में से तीन निकाल देंगे, बाकी हमारे पास कितने रह जाएंगे, फिफ्टीन माइनस के फिफ्टीन, माइनस लैम्डा इंटू बारह में से जमा के साथ निकाल देंगे, बाकी माइनस पाँच जमा छः, इक्कीस में से छः निकाल देंगे, बाकी पंद्रह, ठीक है। तो इनको मल्टीप्लाई करें, चार ज़रा पाँच बीस, चार एक चार और दो छः, माइनस साठ, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा पाँच लैम्डा, ठीक है।
पाँच लैम्डा। उसके बाद पंद्रह को छः से मल्टीप्लाई करें, छः ज़ीरो पाँच तीस, छः एक छः और तीन नौ। क्लियर है? नब्बे में से साठ माइनस के निकाल दें, बाकी रह जाएंगे तीस जमा पाँच लैम्डा। देखिए मैंने बोला था कि कंडीशन आपने लगानी होती है और कंडीशन वो लगानी है कि जब आप हमारे पास determinant आ जाए तो उस वक्त आपने लिखना है कि according to given condition, according to given condition. अब ये कंडीशन क्वेश्चन में गिवन होती है कि जो इसका determinant है वो इक्वल टू ज़ीरो है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे determinant जो है ना वो इक्वल टू ज़ीरो है। अब इसका determinant कितना आया है, वो ये वाला आया, वो यहाँ पे लिख लेंगे तीस जमा पाँच लैम्डा इक्वल टू ज़ीरो। अब ये तीस इधर ले आएंगे, ये तीस इधर आके माइनस का हो जाएगा, पाँच एक पाँच, पाँच छः तीस, तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी माइनस सिक्स। ठीक है, तो ये तो हो गया लैम्डा का। इस तरह का क्वेश्चन आ जाते हैं। आई होप कि आप लोगों को ये क्वेश्चन की समझ आ गई होगी। इसके अलावा भी अगर आप चैप्टर नंबर सिक्स के बाकी क्वेश्चंस हल करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से क्वेश्चन को देख सकते हैं। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे आई बटन में, वीडियो के शुरू में यहाँ पे आई बटन में ऊपर लिखा हुआ होता है कुछ ना कुछ, ठीक है। तो चैप्टर नंबर सिक्स कंप्लीट या गेस पेपर कोई भी चीज़ देखना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद होता है और यहाँ पे आई बटन में भी मौजूद होती हैं चीज़ें, तो आप उनको देख लिया करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।